काल तुम लोगों कहां तक पड़ाया थे 288 ता कंप्लीट हो गया था ना 289 गरियों में इस्तेमाल किया जाने वाला जो क्वाट जो होता है वह जो बना होता किसका सिलिकॉन डाई अक्साइड का चाहिए जानें चुबिमाइल तो होता है याद रखना यदि मॉबाइल के चिप्स की बात करें फिलीकन यही orchestraणा यहीं मोबाइल के घरी में घरी की बात करें तो मुवैल के बात कहते थी कुछ तो हो जाएगा शिलिकान डाय अक्सायडु संटर कौन सा पत्री का कारण नहीं अधीक पानी पीना देखो पत्री मतलब कृत्र मुसकों पत्री बता है यह टमाटर के वीज में होता है कोई व्यक्ति जिसे मानलोग पानी कम पीता है और टमाटर खुब खाता है तो उसको 100% पेट में पत्री कि वह स्टोन चलता तंस इतना क सब्सक्राइबर जब साउ पता है यह सन नुकिला ठाइप मेचा है । पेट में दर्द होंगा लगे मतलब फीर अचानक ठीक हो गया और अचानक दर्द हो अशन परेशान कर रहा थे स्टितिम समझ आढ़ कि किसको क्या होगिया क्यों पत्री क्यों प्ल्षि का कम पानी पीना अच्यसार उश upload境 हो जब दो क्या करता है पानी कम पिया जा रहा है एसस्तिथी में जो पार है तो जितने उसको आप सकता है पानी कि ऊतनी तो दुझे चीज़ तो रहे गिया कि शरी मतलब इस्टोन हो चुका है आप फिर भी हम क्या कर रहें पानी नहीं पी रहें तो ऐसे स्थिति में उसका साइज जो है न और बड़ा होते जाता है और साइज यदी बड़ा हो गया सब्सक्राइज यदी बड़ा हो गया तो बिना ओपरेशन का कोई भी ऑप्सन ही नहीं तो तो दो इसको धी अंपड़ाँ को पानी था यह को फर ऋपरेशं की नहीं हो गया तो आना यह मतला जहीं हो दो दबाए खाकिए उसको गलाया जासकता है लेकिन साइज यह अपने साइज से उबड़ा हो गया मतलए कि नॉर्मल साइज जो होता है वो साइज सिवरा हो गया तो बीदावट ऑपरेशन का कोई भी उसका रस्ता ने बसता है अच्छा सरी यह कड़ होता है एक तोक पानी कमपीने से टमांटर का जो बीज होता है टमांटर का बीज वो इस्टोन के लिए काफी खतरना खाने की लिए बिल्कुल मनना कर दिया जाता एक टमांटर के बीज तो जाना ही ने चाईए आपके खना में पाला पालक का साब जाना ही इसके लिए जिसके पेट में स्टॉन होगी है अनिया था हम लोग नॉर्मल इसाथ नहीं करते हैं लोग खाते हैं नॉर्मली खा लेते हैं खाना भी लेकिन इसलिए हम तुम लोग बार-बार कम से कम हमारे सरीर को नीड होता है साइंस के हिसाब से कहा जाता है कि हमारे बोडी को पांच लिटर पानी चाहिए कितना पांच लिटर लेकिन हम लोग दो लिटर पीते हैं कम से कम दो नहीं चाहिए दो नहीं गया सोच लोग की 100% पथरी होगा और वो देरे-देरे जैसे उसका साइज बढ़ेगा वैसे ही विक लेकिन जब टेस्ट करवाता है पता चले स्टोन हो गया पथरी हो गया तो ऐसे स्थिति में एक चीज़ है पानी जो व्यक्ति कम से कम दाय तिन लिटर पीता है नो ऐसे जाना साइंस के साब से जहां हमारे बोडी को कितना पांच लिटर चाहिए लेकिन हम लोग यदि दो से करें कोन से पत्री के गठन का कारण नहीं नहीं है कारन अधिक पानी पीना यादि तुम अधिक पानी पी योगे तो उसका गठन नहीं होगा वह होगा ही नहीं इसलिए दियान रखना करत मित्रीत रहने के लिए दूद में बसी वसा गोलिकाओं के अकार को कम करने की परिक्रिया को कहा जाता है होमोजेनाईजेसन क्या कहा जाता है होमोजेनाईजेसन कहा जाता है समुद्र के पाने के अलवनी करन के लिए इस्तमाल किये जाने वाली तकने की क्या है आसवन समुद्र के पान देखो अलवनी करन के डी जाले नेशन इसमें क्या समुद्र के पानी अब जैसे तुम्हारे साथ ऐसी परस्थिती बने गया है कि तुमको तो वहाँ पर समुदर का ही पानी है और यह था नहीं तो भाई तो प्रोबल्म किरेट हो जाता है और लवनिय करन कर दिया जाता है तुटी फुटी वासाम जैसे तुम लोग क्या करती है पानी को गर्म करती हो तो देखिए धक्कन जो रखते हैं तो उसके बुंद के रूपर बहुत सारा पानी हो जाता है वह पानी बिल्कुल सुध होता है पानी को त्यार किया जाता है इसलिए सबसे सुध पानी रहता है तो वह पानी जो होता है सुध होता है कर एक कार की गती किश पर निर्वर करती है स्पीडोमीटर vert कों सा हिरदय के पार्ज की अधिक उप्युक रूपसे बताता है सब्सक्राइब को हिर्दय के अधिक उप्यूक्त रुप से बताता है सब्सक्राइब कर एको काडियोग्रम अब तुम्हारा तुम को लग रहा है कि पर्फॉक्त करेंगे मिलको काम रहा है या नहीं कौन की सा टेस्ट केखाईगे पे का पर मूं घटाक्या कारवो नेंड़ पानी क्या होते मीठे जल के में अंख adesso कारण है कर टेंउल से कि रुप में पडियों किया जाता है जिलेटिन तुम लोग जो आइस क्रीम खाती हो ना उसमें क्या पडियों किया जाता है तो काडियों कि से किसे समंदीत है तो डॉपलर इफेक्ट से किसे समंदीत है डॉपलर इफेक्ट से करें डैस उसमा टांसफर्मर का एक परकार नहीं है परतिवीम का परकार नहीं है टेबलेट दानेदार चीनी समानता डैस की रूप में जाना जाता है टेबलेट दानेदार चीनी टेबलेट सम यह तो चीनी के जगह को उसका पढ़ियों करोगी तो हमारे सरीक बहुत होता है लेकिन आज के डिट में क्या किया है आदमी बेकुप बनाने के लिए चीनी कोई क्या कर दिया टेबलेट के रूप में कर दिया बरावरा कर दिया और मार्केट में ला दिया को मिस्री उसकी ओटो मुवाइल एक जाउट में समाविष्ट महत्पुन क्या है लेड़ डैस कक्छा में एक अंत्रिक्ष अस्टेशन नहीं था वाजेयर वन यह सजिक्य का बहुत गर्मी सीधी डिया से समंदित नहीं होती है थर्मल उड़जा का मापन से सिद नहीं होती है सीटी एसकें यह तुम दो है सीटी का अर्थ क्या होता है कहां पर डिफेक्ट है तो इसलिए काफी कोच्टली भी होता है तो इसमें का मतलब क्या होता है एक माना भडी का जोर नहीं गया मानभडी का जोर नहीं ऑ समझे माहब अरहाब तब कर्म किसकी एक संजुगत पहली थी भारत और भृट की देखेएं न्यूटन भा मांभड कार्यकर्ण होताइबивать बारत और ब्रिटेंट के भीच हुआता है यह भी परकार के प्रकार की है इसमें क्या क्या जाता है पोड़े बोड़ी एक मसीन होता है उसमें पेसेंट को लेटा दिया जाता है ठीक है पाउं से लेकर पूरे सरीर को मतला जना पूरे सरीर का टेस्ट करके बता देता है इसका फूल होता है सिमेजिंग में रिटीक रेजोनेंस इमेजङ में डीक रिजोनेंस इमेजिंग में डेस कि दाई मैक्रो का बनाने के लिए पडियो किया जाता है तो अब जब सुम्हें लादां अब से ने किया किलिकण और लेका बनाने के लिए किया जाता है तो क्लिकर योटे निक कंटाब duż दरसाने का काम करता सर कितना कमता मैनस 150-150 काConf सब से महत्पुन घटक क्या है सिलीका काąd गटक संव comfort गटक से दोrologर जो महत्प्ँन महत्पुन भुमिका होता है क्या है झेसी तुमारे घर्म कोई पाटी होने वाला तो देखी होगी उसमें यह सब्सक्राइब कर लेकिन उसका मुख्य जिम्हेदार doesके के पास है तो उसी प्रकस्थ मतलए वन्ला रहा सबसेज़्दा ज्यूंता है किसा सीलिकड कर रहा था इसलिका को बार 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 कर रहा किसे बनते हैं तो पॉलीमेथाइल से ना ऑड सी बनते हैं तो पॉलीमेथी लेजाएं किस तरह प्रस्ण दिया जो सोच भी ने सकता है कि अगहाथ वर्जिता डियास के गून अदाथों के थोरे नहीं अदाथों करो जैसे अगार्त वर्जित करना चूर जाता है चुर्चूर हो जाता है पाले भारतिया अंत्रिक्षियान अपने डयास पर्यास में मंगल गरह की कक्छाव में पर्विस किया निक्स टूथ पुद्ध टूथ टूथ पेस्ट की मां सामगिरियों में से एक नहीं है तो सोडियम कार्वोनेट टूथ पेस्ट जो हम लोग करते हैं मुझे जो साब करते हैं उसमें इसका पड़ियों नहीं किया जाता है डेस कारवन का एक रूप नहीं है तो कारवन के दो रूपे हैं अपर रूपे हैं कुन-कुन ग्रेव तकर कि सिलिकन होगा नहीं होगा तो एफी परमानु के बायतम कख्छा में उपस्तित इलेक्टोन की संग्यां कितना नहीं है यह पी मतला लोह आयरन तो कर दो किसकी बायतम किसके माधियम से की जाती है तो लेजर के माधियम से की जाती है तो लेजर की से जाती है किसी जीव को सोसील इंसेक्ट नहीं कहा जा सकता है जिंगूड किसको जिंगूड जीव को सोसल इंसेक्ट नहीं कहा जाता है मनुस के सरीर की वह गरंथी जो एंजाइम और हार्मोन दोनों सराबित करती है मनुस के वारे हम पुछार मनुस का कौन सा वह गरंथी है जो एंजाइम और हार्मोन दोनों सराबित करती है मतलब मनुस का कौन सा ऐसा गरंथी है जो howron create करता है और enzyme देता है तो यह है इसको का जाता है किया अगनास है पाचक गरंथी पाचक गरंथी का जाता है इंग्लिश में करते है pencriage यह मानम सरीक एक ऐसा गरंथी है जो ने स्रावित करती और दोनों देता है एंजाइम भी स्रावित करती और जहाजों की गती में भी डेस पे अदारी थे जहाजों की गती में बीर्दी किसके सिदान पे सरपर्थम अनुवांसिक अभी यामत्री की का दूसरा नाम क्या है पुनस संयोजक डिया ने प्रोधे की नेक्स कॉस्टन है तुम्हारा है कौन से एक विकल्प दुवारा HIV एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में परसारित नहीं होती है इसमें जिसको तुम लोग एट्स काती उसका वारिस के वहटा HIV वारिस तो का रहा है कि समाध्यम से एक व्यक्ती से दुसरे व्यक्ति में नहीं पहल सकता है हम इस ट्व मेरा है तो अप्सन में दिया होगा भेचा सारे से बढनाने कर संबना है यहां मच्छर का काटना। घटान किसे ग्रॉप मच्छत को मच्छत कुट है तोम इसन अधुम काता तो उसको अधु पाइडिन से किसी के साथ खाने से नहीं होता है किसी कपरे पहलेने से नहीं होता है यह क्या होता है जब खून का क्या होता तो नाई की दुकान पर पहले से बाल कटा रहा था और वह गरसीत है इस बीमारी से गरसीत है अब देखी होगी जब बाल कटाता है तो नाई जो कटता है तो क्या हो जाता है कटता है तो वह बीमारी की बाल कंचुक के ह Weihnano प्लेट साथ लेटर निकलता है तो वह ब्लेट क्या लगी है तो सुई दिने आता है तो क्या करता है एक सिरिंज का पढ़ियों किया अब जो देता तो वह सुई क्या जाता है अब जाके दूसरे पेशेंट को उसी सिरिंज से सुई दे देता है यदी ऐसा कोई डॉक्टर करता था ऐसे स्थिति में क्या होता है एड़ प्हिलता है तो पहला हो गया यह नाई के दुसरा हो गया तो बड़ा यह तीसरा होता है यह सेक्षुल चीज पाटिसिपेट करने से डाट भी समंद बनाने से जैसे कोई गल्स है ठीक है कोई वाइज है इस चीज से गरसीत है और उसके साथ में दिक रिलेशन्सिप में इसके पास तो निकलता है और उसको उसी से फिर दूसरे को कड़ दिया तो वह आदमी जागरूख होगा यह इसी बीमारी है कि मतलब जन बहुत कम व्यक्तिक होता है लेकिन आज के डिट में बहुत रप्तार पकर लिया है तिक शेश्वल चीजों से लेकर जाना समंध्र बनाने से आज के डिट में आदमी को पता नहीं है कि आया है यह बिष्टारीत रूप से फिलते जा रहा है कि तो अप्सन में क्या था उप्सन में मच्छर के काटने से लियां दखा करो अब मुद का दिखते रहा है सब्सक्राइब करने से यह नहीं फेलता है दात का इनेमल किस से बनाता है यह कापी मजबूत होता है इसलिए देखती चीर फार वेगरा लोग इसी से करता है मनुस के बेग्यानिक नाम होता है इसका अर्थ पूछा है मनुस के बेग्यानिक नाम होमोसापियंस तो होता ही है इसका अर्थ क्या होता है वाई जो होमी नीड है तुमसे पुछा जाएगी कि होमोसापियंस का अर्थ क्या होता है तो वाई जो होमी नीड होता है पेंडूलम लच बद दोलक की तरह काम करता है अता इस इसका प्रियों क्या जाता है क्लाई में पाँने सब्सक्राइवाली घरी यह जो घरी होता इससिका प्रियों क्या ज़्यों कंजह मैं और लग कि तरह करता है किसके तरह करता है सरीर को संकर्मन ॥ just my Mysk 다섯 मुश्मारे सरी की जोन क्या करते हैं संक्रमन से बचाता हैं यही तो इसलिए का चरिक यह क्या पर लूर ना चर्ण पलूपा श्मारे यह ब्रेट की का व्हyty करता स्क्र का है अच्छे क्रने से शब्सक्र यह खाने से इस डियो डिप 화ई सिखिए झाइंट का यह शोटी, आंट का बहाग स्यांट, दियुआ नएक चोंटी आत कह भाग सिखिए तकाई के लिए, ठहिंदी हिंदी में तो नहीं समझ में आ गया होगा है तो उसमें किया जाता है तो उसमें वह बनता है तो उस सीशा और टीन का मिस्रधातु होता है सिसा और टिन का मिस्दा तो मिला कि उसको बनाया जाता है समान रूपता रक्त केंसर के रूप में किसे वरगी कृत नहीं किया गया था कॉर्षी नौंा को. धारा परभा को सुचालक के परतिरोध से समंद करने वाले नियम को क्या का जाता है? तो जूर नियम का जाता है. परः धारा परभा को कि समंद में कौन सा कथन सही है? किस तरंग की किस तरंग की बात कर रहे हैं एंग्लिश में उसको कंछी बो जरूत सबब्सक्रार नहीं माधियम सरकी की नहीं वर चैसे हैakah जैने में किया करता है हिल्ब करता है तो दोनी तरहंग यह साउंड वेव एक ऐसा जिसको यात्रा करने के लिए इसको किसी परकार की माधियों की जुरूत नहींक पड़ती है डेस में लेजर तक्निक का पड्योंग नहीं किया गया माइक्रोवेव ओवन माइक्रोवेव ओवन पेर की वर्सा में आयू का पता पेर की वर्सों पेर की पोदों की वर्सों में आयू का पता लगाने हैं तो कौन से तक्निका प्रयोग किया है कौन सा पोदा कितना पुराना है इस इसका पता हम किसे करते हैं किस तक्निकी कि माध्य कितना पुराना है कोई सब्म पूराना है यह को है इसके लिए किखला किया जाता है चले की कॉंट करके बताया जाता की ये पोधा कितना साल पुराना है तो सप्रकाल का प्रवा किस से कर्एंध जा रहे है किस रिड़ से करिब जा रहे ह然 इसका करते हैं किसका परियों मेटर का किसका परियों करते हैं घ्रमेन का परियों करते हैं कि रही के οर प्रसन को सुद्ध सोचने की जुरूद नहीं है कुछ चीज तुमको पढ़ते हैं लग जाएगा कि इसका अंसर यह होगा तिका कौन सा अंग मनुस के उत्तरजन तंत्र का अंस नहीं है अब मालों चार अंपसन रहेगा चार उपसन मैंसे त्यन तुमको मिलेगा उत्तरजन वाला अंग का नाम यह हैं लेकिन उत्तरजीत कर रहे हैं प्रसंदेख कहीं यह लग जाता किसका अंसर क्या होगा कोलिस्टरम करता है देखो करता है कि मनुस के नवजात सिसू को अस्तन गरंती योग से एक मा जब बच्चे को जन्म देती है तो कहा चाहता है कि डॉक्टर जैन उस फर्ष्ट बार जैन ते उस बच्चे को मा के अस्तन का दुद्ही होना चाहिए ठीक है वह इतना इतना बेनिफिसियल होता है उस बच्चा के लिए मतलब वहीं से बच्चे की जीवन रक्षा शुरू होता है लेकिन दुरवा की बात है आज कल की मैला खानपान के कारण तो फ़र्ष्ट बेबी उनको जर्म बर्न लेती है जर्म लेती है तो उसके बाद पता चलता क अक्षा, उसके मां के जनन अपने बच्चे को दूद नहीं कर सकती है उस पता चलता अब तरन नहीं बन रहा है तो ऐस dress mews इसका मतलब सब्सक्राइब कर दिया जाता है कि इस लिए हमेसा है यह सची समझदारी की जरूत है यह सची ज्ञान होने की जरूत है कि हम क्या खाएग और क्या नहीं खाएं अब यहां पर पुछा जारा है कि क्यों दिया जाता है उस बच्चे को जैने कारे करता है। जिसके पैरन जैनल वह बच्चे के लिए क्या होता है अमै तुसमुक्य समय उच्छे चीज पर चीजी कर दो तो सुच सकती हो कि वो बच्चे का जीवन का जो ना रचक सकती कितनी मजमूत होगा लेकिन आशकर बहुत ऐसा कम खास करके गाउंगर के मैयला जो यह सचीज में अभी भी जो है न इस चीज को फुल फिल करती है लेकिन मार्केट के जो लेकिशने मेला होती है उसको खुद य झाल कांच में रखा गया इसके पीछे क्या सेंस होता है कांच में रखने का क्या संस होता है बच्चे को कांच में इसलिए रखा जाता है, जब बच्चे जर्म लेता है तो वो पिलिया से गरशी तरह आता है, जोंडिस से, जोंडिस से, आप सोच सकती हो, जिस बच्चा ने इस दुनिया को देखा भी नहीं, जिसको ना समझ कि जड़ा साभी समझ में नहीं आया, ठीक ह बच्चे को फस्टी में इस तरह की बिमारी हो गया, जोंडिस कोई इसको इसको कहान सही नहीं, उसके औठन बेटन शही नहीं, तो इसलिए खाश करके घर भरती महिलां को जब इस तरह की इस स्थितिमन रहती है तो उसको खान पान पर क्या देना चाहिए, बहुत है डिया देना चाहिए ताकि aap söyleye कि उ बच्चे को जो सब्सेट का किजिए खम सेखम एक अच्छी जीवन देने के कम कि उसके लिए इक मां को विस्वस्टरानका अथी आवसक आ कetusव हैं जा ml bedsa कि सुन कहुं को किन le Br की मरमत के लिए किस परकार के सेल विवाजन का पड़ियों किया जाता है समसुत्रन का किसका समसुत्रन का सरी में लगी चोट मरमत के लिए किस परकार के सेल विवाजन का समसुत्रन का सरी में चोट लगा उसको मरमत रिपेर करने के लिए किसका कौन सा विवाजन होना चाहिए कुण सा निक्स कुछन हीरे की चमक में किसका युगदान नहीं है तो हीरे के चमक में अपवर्तक सुचकांक कोई भी युगदान नहीं है नूइटन का कुन सा गती का नियम दिवार पर फेका हुआ गिन क्यों टकरा कर वापस लोटता है कि समध में वेक्या परदान करें कीरिया के परतिया नियम तुम ने क्या कि गिंद को लिए और दिवाल पर फेक दे दिवाल भी कहा था हम क्यूं रखे जो यह उसलिए क्या पुरती कि यह तो ऐसे प्रसंत वो तुम लोग बनाई दोगी दैस कि पर्योग दूएरा नाले के पानी से पीने योग पानी प्राप्त किया जा सकता है ड्यास पर्योग दौब देख मरता क्या नहीं करता है और जरुवत को लोग क्या तो यहां पर पानी की किलत है तो वहां पर दो ही रास्ता या तो पानी चाहिए या तो मौत पानी चाहिए तो जिन्दा ने तो मौत तो भाई उस टम जोना आदमी जो ना कुछ पीके करें यार हमको जिन्दा रहना है बस आज जिन्दा रहा गए तो परसू यहां से भाग जाएंगे अतर्सू सराम से पानी पीएंगे यहीन होगा बीमार पड़ेंगे लेकिन सर इसकी परिक्रिया है इसको भी सुध करने की ना सुना करें किसे एक ग्रीन हाउस के सो में साबिल नहीं किया गया था फासपाइन का कौन नेक्स्ट को सना तुम्हारा एक मादा यूगमक में एक मादा यूगमक में डैस जोरी क्रोमोसों होते हैं तैस जोरी हमको जाने कभी-कभी आसर लगता इसंसरा क्ट मों चुटी ओमिरी नहीं जोरी तर दो लोगते हैं मतुरेणा दो चुटी कि लिए करने रहती हैं कंपड़्य हैं चाम की चर्मीयों कि में सचोड़िश करने लगत्या हूसंक्तौब जसके सब लूं मुठ कर लेशाब इस लेकिना थासे सका बैटा भी आ अ यह तो बाहर काठे बगए रहा है तो हम सूचे कि जम् कर यह नहीं कर देते हैं सबादी मील की कर ली जिया तो और क्या कर रहे थी पंपा पकर के पाणी मार रही थी किस पर घैट जैसे बानी मार रही थी तो दर से में आख जै alarm पाढी मारी न तो cd कर नीचे जैना 1 paar the पाइप छोड़ के यह तना जोड़ से चिलाए कि हमको लगा कुछ हो गया इसको तो इसका बेटा एक तम पुरा मजा लेले है वाँ बेरी गुड बेरी गुड इतने छोटी से बच्ची है वो भी जनो पुरा है वोले वाँ बेरी गुड मामी बोलती ना डर ना डरी क्यों तो इसकी पेसेंस में इसकी हिम्मत में लेको कितना का अंतर होता है तो करहा कि किसे गिरी नेक्स को साने के हां कि यॵक्मत में टेस्ट जोडे गुडू लेलारे वश्कमत हीं यह एक मादा यूगमक में टेस्ट जोडे क्रोमोसों होते हैं तो यह कर् fireworks 25 बाली सब्सक्राइ良े तोई ह मारा और आनों के साथ सुकराणों का निसेचंडबिसमें होता है प्रस नपालो बिना परसों समझें बकड़ बकड़ करती है तुम लो अंडानों के साथ सुकरानों का निशेचन देखो यह जो अने सुकरानों का निशेचन कहा होता है फिलोपियन ट्यूब में फिलोपियन ट्यूब में फटीलाजेशन हिंदी में बोलते हैं इंगलिस में क् सबसे पहले अंतरिक्ष में साधी हुई थी कौन साइसा व्यक्ति है जिसकी साधी अंतरिक्ष में विकिया उसने देखो कहा जाता है कि यह दुनिया एसी है जिसने थोड़ा सा कुछ यूनिक कर दिया तो चाह जाता है एक यूनिक किया चाह जाता है एक अभी लड़का जो है मतलब वह क्या किया फर्जी IPS बने गिया कहें से ड्रेस लवा लिया ठीक है कहें से मतलब लफंगर का गुरूप था और कहें से गारी ले लिया और IPS वहता है ना क्या करते उसको उसा लगा कि घूमना सुरू कर दिया और जान बुच के सा किया था कि जन क्या होना वाइरल होना है और ऐसा जब उसको पुलिस ने पकड़ा तो पूछा गिया तो बोला कि जन तब देको कितना एक कहानी रस्ता है तो हम जो है ना मामा से दो पंच लाग रुपिया लिए औ और एक आदमी को गोस्त दी है वो बोला कि तुमको हम जन IPS बना देंगे बिना एकजाम का ठीक है अब ही वो इतना यूटूब पे वाइरल है उसका कोई जबाब नहीं है अब उनसे पोछा जाया गी यह पत कथा तुम रचा के होता तो बोले मुझे वाइरल होना था मुझे वाइरल होना था तो आज के डिट में दुनिया इंसान की कब क्या करेगा काना मुस्कील है सोच सकता हूँ एक जैना देखने इतना काला कल उठा है उसका जबाब नहीं है उस सोचा वैसे तुम वाइरल होंगे नहीं वैसे हमको कोई पूछेगा नहीं अभी उसका इस्तिति करती है तो सारे खेल किसका है सब्सक्राइब है तुम्हारे पास थोरा सा एक्स्ट्रा टालेंट हो गया थि अभी डिजीटल जिस तरह के दुनिया है तुर्ण तु च्छा जाओ गया लेकिन में डिजीटल प्लेट फर्म है इसका मतलब यह गलत तरीके से चाह ओब यूटीफे दोsuppe app काम कर रहा है एक व्यक्ति ग्यान देने। काम कर रहा है एक व्यक्ति गंगी पहलाने का काम कर रहा कोई वेक्ति गंदे कपरेपहन के मतलद रंटीवस्त के वीडियो बनाकर ले रहा है दिखाई सब्सक्राइबर ले रहा है अच्छा घंडीटल प्लेटफॉर्म एक अपके पास अक्ट्राइक्टिविटी की यह दिखा यहां तो आदमी कुछ भी करने के लिए त्यार है और का रहा है कि भाई हम मुझे वाइरल होना चाहिए अच्छा खासा यूटूब एक ऐसा है कि अच्छा खासा पैसा भी देता है यदि तुमारा अच्छा वीवर आने लगा वीवर हो गया सब्सक्राइबर हो गया तो बहुत सारा जन इस पर एड़ बेगरा आता है जिसके कर जो देखोगे वीडियो पर यह क्या है तो अच्छा खाना बनाती है तो वह बता सकती है कि मैं यह खाना बनाती हूं यह आपकी क्या है कोई जो पढ़ने में तेजा है किस तरह की सेलफ स्टीडी करती हो दिखा दो तो आज के डेट में डिजिटल एक ऐसा चीज है कि आप दुनिया में चाह सकते हो अभी देख लो पूरा भारत यहां तक विदेश तक जानो उसका वीडियो वाइरल हो गया आदमी को ऐसा लाग वीडियो देश्चिण करता था हरे राम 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 बुझ किर्थन होता है ना तो जैसे नम्नमी वेगर में खेटन करता था ता अचानक उसके दिमाग माया कि क्यों यह उसको कुछ भोश्पुरी वाला गाना पे जने इसको गया जा हरे राम आ को थेख लह भी वार्या ह हरे राम राम यह थोड़ा सा उस क्या कर दिया बदल दिया ठीक है और अभी इतना वाइराल हो ठीक है जिसको कोई ने पुछता था यही चीजे पढ़ती हो तो हमेशा कुछ अपना अलग पढ़ाई एक अलग बे में जाना चाहिए कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी भी मेरे पास आना चाहिए ठीक है तो यह सचीज क्या है आज की डिटका आचा यूटूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि आपकी हर विश्यस्ता को दिखाने के लिए यहां ते दिखाने के लिए आप यूटूब से जोनल लोग क्रोरपती बने गया ठीक है लेकिन इस पर कंटिनी का करना पड़ता है अब एक दिन वीडियो डाल दिए एक मेना सूते गए कोई पुछने वाला नहीं है तिक हां मेरा जो कितना पुराना चैनल है बीच में लगा देर है तो कितना सुन्दर रणिंग कर रहा था फिर वीडियो डालना छोड़ दिये तो देखो क्या स्थित चला वालिया तिसलिए कोई भी हर चीज मांगता है शुसक्त में मनाव मांव जिससकी पहले अंत्रीक्ष में शाधी होई थी तो आदमी था मालें मालें चेंकी इसने अंत्रिक्षण में जाकर साधी किया तो कोई पूछता है तो कितना साधी होता है लगिन इसने कहां जाके साधी किया तो यह है यूरी ओर नाम उइसा नहीं है अंत्रिक्षण जखना तिक नहीं यूरी मालें चंको क्या नम यूरी मालें चंको डैस पिर्थिवी पर सबसे अधिक बुदीमान अस्थंदारीय डॉल्फीन देखो मनुष अपना अहंकार में जीता है इसको लगता है सबसे बुधीमान सबसे चलाक सबसे चापनूस सबसे बुधीमान हम है गधा को इस मानब को पति नहीं है तुम से भी जादा ग्यानी इस धरती पे हैं तकाराकिफ पिर्त भी सबसे सबसे अधिक बुदीमानी अस्तंधारी है अस्तंधारी जो अस्तपान करा सके अब हम बुल देंगे तो होगा नहीं होगा कोई पूरुष बुल देंगा तो होगा नहीं अस्तंधारी तो कोई महला अपने आपको सोच रहें कि I am the very intelligent girl इस धर्ती पे सबसे बुदीमान अस्तंधारी जीव की बात किया जाए तो वह है डॉल्फी बहुत बुदी होता है उसके पास बहुत बुदी होता है इसलिए कभी भी जनम कहीं पर डॉल्फीन कहां दिखता है अपने रूप दिखा रहे थी भयंकर पानी के अस्तर बर गया थ तो उस समय को क्या मिलता है डॉल्फीन देखने को मिलता है कौन सा घर्षन बल के बारे में सच नहीं है देखो रूलिंग घर्षन की तुलना काफी ज़्यादा होता है एक मसीन बॉल बेरिंग का उप्यों काफी घर्षन कम कर देता है टेक नेक्स्ट को सब्सक्राइब शु इसे यह याद रखा करो परमानु रियक्टर में विखंडन परिक्रिया की दर को नियंतीत करने के लिए ड्यास का पडियों किया जाता है फीर आया परमानु रियक्टर देखो आब जो है जैसे कोई प्रस ने तुमको बखुत बड़ा लिख कि दे दिया तिक है अब तुम स्टैneमां जाता है इसा क्या होगा deviation कि अधैनी होता है चैसे मालूं पाइंच लिटर डूद मेरा परमानो य्यक्टर य॥ा की पूछा क्यों लिखने दो तुम एक वर्ड से यहां पर कर लो देखो कितना सुन्दर पकर लेगे वर्ड को करें परमानु रियक्टर में विखंडन परिक्रिया की दर को नियंतित करने के लिए डैस का प्रयोग किया जाता है जो खूद में ही विखंडन के बीना नुट्रन नेट्रन अब सो करता है क्यां केडमियम मनुस के लिए मनुस के लिए यालिजि जहां से रख्थ प्रिशन में क्या सामी लाहीं है तो देखो फिलathan एलीसा E-L-I-A-S-A ठीक है इसका परियोग नहीं किया जाता है नविकर्मिया उरजा का स्वरोत नहीं है कोई देखो एक होता है नभी करनी है एक होता है और नभी करनी है इसकोप में किसका प्रियोग किया जाता है साधारन सिसा का पेरी एक परकार की डिवाइस है जिसमें साधारन सीसा का परयोग किया जाता है में मुखता कौन सा जल्दी बता हो मैंने क्या पुछा तो लेक्टिक अशीद लेक्टिक अशीद दिमाग को ज्यादा उरा ओगा जाता है करहके जब जमिर्क चोड़ता है निएक स्वास्त खतरों केकारण होता है सिलिकोसिस गली के पीले लाइट में किसका पर गली में जो पीला कलर के लाइट लगा होता है सोडियम का इसे हैं इस सी धान्त पूछ रहा है यहां पे एक बतल लह दिमा के जगह पाजाए अक्रमीडर्स की सिधानद पे अंस्ता या पुंता किसी को इस विर की बात किया जाए तो आक्रमीडीज तुम अलग चीज़ बता रही हो सुर्ज और धर्थी के बीच की अनुमाजी टूरर्श और धर्थी के नल्谲िग विच्दी की दूरी कितनी है तो 14.96 इंटू 10 के पावर 7 किलो मीटर सूज और धर्ती के बीच की अनुमानित दूरी ता सूज देवता और धर्ती मा के बीच के जो दूरी है ये कितना है 14.96 किलो मीटर तिक है नेक्स्ट कोशन है चिकित सा बिग्यान की कौन सी प्रसाखा यकृत के उपचार और अध्यान में किया जाता है हेप्टोलोजी से क्या किया जाता है यकृत का उपचार किया जाता है क्या किया जाता है हेप्टोलोजी से उपचार किया जाता है मानम मस्टिक से कौन सा हिसा बुधी एसमिर्थी भावनाओं का कि अंद रचा द्रच बताओ जल्दी dot 02 प्ली ठिकना किसीहिश्क हुश्याद करते है किसे मोन याद करते है यह से तिकने घव नसे र सबस्छी नहीं मेरे साथ ऐसा बहार किया और हमको इस या से बहुत भवना को क्या हूँ फिर्ष मोंचे मुली किसका उधारन जरका चरका तो प्रार्थमिक रंग लाल निला मिस्रन में से कौन सा सेकंडरी रंग प्राप्त करता है मेजन्टा दूसरा अप्रार्थमिक्राइब निला और पीला ठीक हम वेक्टर रासी चुनों वेक्टर रासी सदीश वेग सम्वेग अब यहां पर क्या किया है उल्जाने की कुछिश किया सदीश-दीश-खूब पढ़के गया है ट्रीको याद है सर खूब रटवा दिया वह लगारी है ना ठीक माष्च करेंग है अब दूसरा टालेंट क्या है जड्रू पीता है ट्रक्स लेता है चोडी करता है धंकी देता है गाली देता है यह संवारी कुछ दूसरे खासियत है तो पैसा के अभव में गरीबी के अभव में आईस ऐपीए से बन जाए रहे है अब आपको डिसाइड करना है कि इसमें से कौन सा उप्सन बेस्ट है लेकिन एक चीज है दो अप्सन में एक उप्सन ऐसा है जिसमें कॉस्ट नहीं करना पड़ता है अ लेकिन दूसरा रस्ता बहुत डिफिकल्ट होता है दूसरा रस्ता क्या होता है बहुत डिफिकल्ट होता है दूसरा रस्ता इतना डिफिकल्ट होता है कि रोज गारजन का डांट सुनो रोज टीचर का डांट सुनो रोज किताब को पलटो रोज लिखो रोज परो रोज या देता गहिए क्या वन जाता है यहां हे वे क्या बन्जाता आक यह से लिए बन साइड करना तम लोग दूसरा जाना है जिसमें समय क्छाए ग्दाम वाफ आत्युंत तो लुको लोग टेक्स कर लिए मैं कर लिये ही था न कर ली बढ़ियां बोले पत्ण करता है और दोनों ये रहा था प्रविलर मेंटेन कर रहा था अच्छा-च्छा मोल में जा रहा था जाता है ये जब बहुमान की आंक खुलता है ना तो बड़े बड़े को क्या कर देता है और बंगमान की आँक खुला और जैसे खुला उस पे नजर गया बेटा बहुत हो गया बंद करनो टंकी और पकरा गया पुलिस तो बोला किसे तो पता चला कि दोनों जाएने यही काम करके जाएने अपना इमेज कमे ले था तो सोच लो तो दो रस्ता है हम तो हमेशा बूलते जब अच्छे सा पढ़ लियिए च्छे से कर लिये तो मां बापका रणाम रोस्ता करेंगा साथ साथ आप आने वाले जर्नेरेशन इतना खुसीयाली होमग मिलेगा हुसा कोई पढ़ना आई नहीं दुइक रस्ता जिस पर तुमको पढ़ना परेगा कोस्ट ते सब पटका फूर रहा है तुमको पड़ना परेगा सब चटी मया के ज़यन एकदम गीत गांके एकदम डास नाच करें तुमको पड़ना परेगा क्योंकि तुम्हारा बॉर्ड है यहीं है इसे ही बच्छा का नमर अच्छा आता है तो भेर के साथ यह बहर बन जाओगे तो पिर अलग कैसे बना है इक रस्ता एक रस्ता है कोई परिशानी नहीं क्या पर ना लिखना बढ़ियां मला कपर पर फून ले लो है आई लो करते रो, कान जिन्द की कट जाएगा, अब पता चलेगा जिस गर में जाओ वो भी कहेगा किसको ले आया है, किसमत इतना फोटल था, जिसको कुछ आता ही नहीं है, आज कल के लड़का लड़की का जो साधी होता है, जिस घर जाती है, आज हर लड़का चाहता है कि ल में या उतिनों मांत के लड़की हुआ हो जब से रुकिये ने रहा है। जोनवे वहां तुम लगुत फिर जोना होता तुम लोग जनती हो तुम लोग नया जन्नेस्टन की गोना होता था उसमें लरकी को छे महना साल भर तक इंतजार करना पड़ता था कि मेरे पती फिर आएंगे अपीर हम को ले जाएंगे तो आज के डेट इसा जदी कर दे तब प बक्षिकत बताए रहें अब लड़की सोच सथी जसाल के बाद शेय मेना के बाद फीर उसके संप्ष ऐसे बाइंगे और उसको को लोगी सबने जोتी शिए रहा है पता है कि लड़का सबक्ताने सुन रहा है नश्क निकल गया लटकी अच्छी एंतहर छोड़ा निकल गया पड़ की पास लोसी बती आती है चलती है इतर मोँ मारती अब करें कि जो साधी होके गए दो साल भी साधी निटीका है is लिए हम कहा जाता है कि एक लड़की को संस्कार मांबाप ही देती है उसके बाद होता है teacher यदि इस से पहले यदि संस्कार सीख लिया तो असका जिन्दगी सफल होता है अब जो साधी से पहले जिसको बोलने का तरीका नहीं है तुम घर में फटा फट लवर लवर जवाब दे रही हो तो इसका मतलब है तुम जिस घर जाओगी वहाँ भी तो लवर लवर जवाब दोगी यहां तो और मया बाप तो सुन ले रहा था बेचारा सोचता है मैं ममी पासे कमना चाहता है कोई आदमी तेंशा से आया कमां किया आया बाहर से दिमाख खतम करके आया ठक किया आया और उपर से घर लवर लवर करोंगे तो क्या चलेगा उसका भी चलेगा तबर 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 इसलीए एक अच्छे सश्कारवान बनो हमारी गुरूजी जैसा बोले मैं क्या करता हूँ, यह मुझे फर्क पड़ता है, मुझे मेरे बारे में कोन क्या कहता है, उससे क्या फर्क पड़ता है, यही चीज़ आप लोग को होई होना चाहिए, आपके बारे में कोन क्या कहता है, कोई फर्क ने पड़ता है, हर अच्छे कामों के, जब अच्छे काम कि तो उसके पीछे कुट्ता भोगता है अच्छे रास्ते पर चलू है आए अब हमारे गरूजी के बिचार पर चलू गें तक तुम्हारा कोई कुछ निरा सकता है बहां कि बात कि आज तक-3 साल उसी च्छीट वेघुर lif कभी कोई छुटी रखे हैं अब जो उस तरह के जान तो कुछ और सोचता है और सोचने दो सोचो गली में हाती आता कुटा भोगता है तो जो भोगने वलाद में हो तो भोगते रहता है सुनो एक बार की जो ने देखो यूग निर्वान में अच्छे कहानी बताया महरसी दयानंद देखो इससे सीख लो इससे सीख लेना चाहिए कुछ भी पर हो उससे सीखो पर पढ़ कि ऐस सोच लिया था कि इसको डाइवर्ट करके बरबाद कर देगे तो उसको रोज गाली बकता था किसको महरसी दयानंद को तो महरसी दयानंद बहूत सज्जन वेक्ति थे उसको जब जब गाली बकते थे तो बेचारी चूप-चाप सून लेते थे और कुछ नहीं बोलते तो कुछ व्यक्ति का एसा सोच था कि इसको devote करना है इसको डैवट करना है लेकिन महरसी दयानंद का जो siis से थे तो साथ जब भी जाते थे तो देखे होंगे जितने फििन पहुणते वह लाफे होता है आजकल कैने पाखंडी बाबा सब है देखती हो आते हैं तो महर्सी द्यानंद को जब भी निकलते थे तो उसके साथ में बहुत सारे अनुवाई हुआ करते तो उसको गाली देते थे कुछ आदमी का टार्गेट थे इसको गाली दो और इसको डावट करो तो महर्सी में चूप-चाप सून लेते थे और चले जाते थे तो उसके सिस्स थे तो बोलते थे कि गुरुजी आप यह क्या करते हैं मतलब वह गाली आप शिर्प हां बोल देजिए ना उसको हम लोग इत मतलब इस चीजों पर ध्यान मत दो इस चीजों पर ध्यान मत दो एक काम से सुन लो अदूसरी काम से निकाल लो तो उसके सिस बोलते हैं तो गुरुजी आप कितना बरदास्त करते हैं आप गाली देता है एक दिन गाली देता है रोज रोज गाली देता है गुरुजी आप स प्रकिर्ती का डंडा चलता है तो कोई पैसा कोई धन कोई तागत कोई गमंड काम नहीं देता है और उसका तवियत खराब हो जाता है तो महर्सी काते कि अरे आज गाली देने वाला सम नहीं है बहुत सिरियस था तो वहला कि गाली देने वाला सम नहीं है तो देखी होगी लफंगर का जो गुरूप होता है यह लफंगर का कुछ होगी अंदर सब लफंगर गयब एक ठोक बरियां से चटिया दो तो सब गयब एक एपने को पूछा कि आज जो इना गाली देने वाले सबने तो पिसकर भी इसक का बर्दास्त कर सके उसको हम क्या कर सके सहन कर सके और उससे हम शिख सके कि भाई ऐसे वक्तियों से दूरी कैसे बनाया जा सकता है ऐसे वक्ति से कैसे उल्जा नहीं जा सकता है तो फिर महरसी जी को बरदास्त नहीं हर बोли कि अपने सिस्व बोला कि नहीं पता करो अ खीरिई ये लोग गया कहां देखो एक वेक्ति में एक सधारन वेक्ति में एक ज्यानी वाले वेक्ति में कितनी सालिंता होता है तो बोले कि पता करो पता किया गया उसका सिस ने पता किया कि तो गुरुजी उसमें से एक जो है बहुत उसका तबियत इस्थिति बहुत खड़ाब है वो साहथ आप बचे ना बचे महरसी महीं बोले कि जाओ दवाय लेके जाओ डॉक्टर लेके जाओ और उसको उस व्यक्ति को बचाओ तो उसके सिस बोले मानना परेगा गुरूजी आप किस तरह के क्या आपने सालिंता है जो व्यक्ति आज तक आपको गाली देता था आज वो व्यक्ति नहीं था तो आपने पता करवाया और उस व्यक्ति के लिए आप मेडिसिन भेज रहे हैं उस व्यक्ति के लिए उपचार के लिए दवाय भेज रहे हैं मेरसी बहले बेटा हाँ, जाकि उस व्यक्ति को बचाओ, उस व्यक्ति को बचाओ, और मेरसी में बहले बेटा सुनो, यदि कोई व्यक्ति अपने मुझ से कोई बात निकालता है, और तुम्हारे लिए निकालता है, तो अब डिपेंड करता है तुम पे कि उस चिस को तुम ले दिया तो मैंने लिया ही नहीं तो मुझे दिया ही नहीं जहां से आया वहां से चला गया कि लिए न्यूटन्स का ठडलो न्यूटन्स का किरिया का परती किरिया वो चारा था जैसे आया वेसा चला गया तो मैं जाने ने देता जैसे उसने दिया और मैं भी उसके रियक्ट करता तो जैसे उसको पांच गाली देता तो उसके शिस बोला कि गुरु जी यहीत हो जहना आपसे सिखता हूं ठीक हम लोग को लग रहा था उसको जाके मारे उनलों को पीटे मैर्सी मैर्सी जी बोले कि बेटा कभी ऐसा मत करना आपको यदि कोई गाली दे रहा हैं तो आप यह सोचो कि तुम को दे रहा तुम ले रहे हो ना यदि तुम ले रहा है तो तुम बोलोगे यदि तुम नहीं ले रहे तो चुप चाम निकलो जैसे उसका मुंसे आया वैसे उसके मुंसे रिटन हो जाए फिर उस व्यक्ति को कि हम बहुत क्या है करोर पती है क्या लगता है को दो जान चला जाता है तो महरी जी को पता था कि वह जो अपनी आंकार दिखा रहा था उसके पास कुछ नहीं है और अभी जब प्रकिर्ति का और भंगमान का डंडा परां तो बचने के लिए भी दवा की पैसा नहीं है इसलिए महिर्जी ने बोला बीटा जा उसको बचा और जब उसको बचाया गिया तो पता चला कि जनू convenience कौन सा भिक्टी आया कि इतना बराड अस्पिटल में को लाया गिया इलाज करभाया गिया और मैं स्वस्त हो गया तो पता चला कि वही जो व्यक्ति को तुम्हें रोज शुभा साम गली आती थे बोला कि वो व्यक्ति जिसको मैंने आज तक गाली दिया वो व्यक्ति मुझे बचाया बोला हम और आता है और मेरसी जी का पाउँ पकर करने लगता है गुरु जी मैं किसमे था अहंकार में था गुरु जी मैं अहं में था मुझे पता ही नहीं था कि मैं कर क्या रहा हूं तो बुले बैटा इसलिए तो तुम गाली देता था मैं सुनता सुनता ही नहीं था और मुझे पता था एक दिन तुम मेरे सरन में आओगे यह होता है लिए उसको तुम अपने पैसे से अपने सहता से समय से उसको बचा लिया तो इसको बचा लेता है वो इतना गरसी तो शुक्र नहीं सकता डॉक्तर के स्कता लेता है समझता कोन है अब मेरे अंदर देवता है और हम देवता को समझता है नहीं इसका मतला हम दानव है और मेरा बेव कैसा होगा दानव जैसा मेरा बेव कैसा होगा गंदे कामों के लिए मेरा बेव कैसा होगा आदमी को परिशान करने के लिए और जो पाचान गिया जो पाचान गिया वो किसी का बुड़ा करी ने सकता है किसी को बुड़ा करी ने सकता है किसी को दुख में डाली ने सकता है अरे जिसने अपने आपको पाचान गिया वो अब्यक्ति हमेशा दूसरे को भलाई करेगा दूसरे को सह क्रा पूंस अदम को बदल के देखंगे लिए पारशाल करना चाहिक एंडाने की ली तब दिखंगे कि अपने सालीमता दिखायें का अपनी सालीमता दिख़ाई 25 उसमें अंतर होगाğिवार की लिए अपनी सालिंटा दिखाने की जरत है नेक्स कुर्सर ने तुम्हेरा जीवों दोरा जीने के लिए अधिक वन्स विर्धी के लिए बेहतर अनुकुली तवातावरन बनाने की पर्तिक्रिया क्या कहता है प्राकिर्तिक चैन कहता है जूत गरह बेल्ट में कौन सा बोना गरह कोड़ा है जिसको का जाता सरैस जिसको कहा जाता किसी में फांत फांत पानी का कोई भी रूप जो बादलों से गिडता है उससे हं타 है उसको काते हैं उसको को काते हैं प्रेसी पीटेशन पानी का कोई भी रूप जो बादलों से गिरता है बादल से जो पानी गिरता है उसको कहा जाता है प्रेसी पीटेशन बादल से जो पानी गिरता है उसको क्या कहा जाता है ठीक है किस नेक्स्ट को सन तुमारा जल सोधन के लिए किसका पड़ियों करता है ते ऐलम का कि इसको कहते हैं फिटकिरी को क्या होता है फिटकिरी का सुतर आप याद किजिए नहीं का याद करेंगा है सारशी हम याद करेंगे लगार तो जल सोधन के लिए प्रयों का जाता है आज तक तो लो जानती थी से मतलब जैना अलम जाए इसको एलम कोई कोई लीविशियल जीजह है वो जैसे हमारे बोड़ी पर चोट लगा था फिक है नास बगरां चर गिया गरम पानी से करके उसमें डाल के से खने से तो तुम्हारा क्या हो जाता है सेखने से क्या हो जाता है बहुत रात मिलता है उसके बाद पानी को सुधी करने पानी को सुध करने में इसका पड़ियो किया जाता है उसके बाद जैसे किसी का पसीना है काफी जन बदभू देता है ठीक है तो ऐसे इस्तिति में थुरा से डाल दोगे न तो वह भी क्या करता ह हरना है जिनका ध्यान रखना चाहता है जैसे उस पानी को यूजुए करने Präsident 2 कम हो जाता है तो इसे पानी प्रयोग या जाता है ने किसे एक तीखी गंद होती औमूनिया अमोनिया क्या है एक गेस है इससे क्या होती है काफी गंद निकलती है जो नुदि ने को अस्थाई है मिथें परोपें अथें और ब्यूटें ये चार में करें सबसे ज़्यादा अस्थाई एस्टेबल कौन है तो बोलेंगे विथें चारगों है सर कौन मिथेन है प्रोपेन है एथेन है और ब्यूटेन करा कि चार में से कौन सा ज्यादा स्थाई है तो सबसे ज्यादा कौन सा है मिथेन कोन सी रसानिक पर्तिक्रिया की प्रकृती हमेशा उसमा सोसी होता है अब घटन परिकशन तुमारा कौन सा हिस्सा मानव तो यचा का सब सिर्बारी हिस्सा देखो कषिए बाहर वाले इसके बाहर बसकुण है इसको का जाता है क्या क्या मिए अबंदे है की खेसी वहान में पीछे को देखने के लिए दरपन लगा रहाता है उसमें कुछा होता है कुछा घरपन होता है तो इसमें उसमें कुछा कुछा श्रुष्ट अबर्धन कारण क्या है और गेनो कुलोरीन हमारे फेपरा में डैस को सीका होते जल्दी बताओ जलो 500 गिफ्ट है जो बोलोगे तुरंट 500 हमारा फेपरा जो है सुनो हमारा फेपरा जो है फेपरा में कितना को सीका होता है हमारा फेपरा है लंक्सा है उसमें कितना सेल होता है कितना सेल्स होता है बताओ 500 का प्राइज है कितना होता है चलो 600 700 400 गिफ्ट 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 उल्टा तुम्हों भी प्राइज रख लो हम बता देते हैं तो हमारे फेपरा में ठीक है 300,000,000 को सीका है ठीक है अब याद रखना ये इस प्रस्ण आता हमारे फेपरा में कितना को सीका है 300,000,000 याद में एक परकार का माना ब्रोख है जो सफेद रख को सीखाओ का कैंसर है देखो लुक्वेमिया ये तो अगा मतलब केंसर हो गया सफेद रख्ट को सिकाओं का केंसर सफेद रख्ट डवववीसी इसमिर अंपर बार काते हैं डववीस करते हैं निसेश्ट मिकास विवाजान विविन्ता किम अध्यान को किस नाम से जाना जाता है तो भुरुन बिग्यान की नाम से जाना जाता है विशेचन विकास विभाजन और भिंता के अध्यान को किस नामों से जाना जाता है तो भुरुन बिग्यान से नामों से जाना जाता है फल पकाने के लिए किसका आप फल पकने वाला मागता है है तुम जानो कहां से मार्केटेशन लागए आप पताल से थोड़े लाओगे उस्तिवेख से दो मिनट पहले शूर्ज दिखना और वास्तिविक सुरियात के लगबग दो मिनट पाल शूर्ज दिखने के कारण कि किसका जिम्हेधर जल्दी बता दो प्रकास परावर्त्न तिन थों से बताओ आपकास की एस यह प्रकास की लिए वार जो प्रकास की बताओं जो बता दों कि तेन रुपिस माइज गैसा पटाकीन है किसके लिए तुम्हारा बढ़िया सुन लो अपरतं प्रावर्तन और प्रकृण णो प्रकास अंद्र प्रकास अंद्र प्रकास का अप्वर्टन संद्रे पृवर्टन थोड़ा थोड़ा से द शुन्हां नेक्स्ट फल पकाने के लिए प्रयू किया जाता है केल्सियम करवाइड और असे टिल नेक्स एथ तुम्हेरा मानब शरीर की क्वल्स डर की जांच क्यों कींaina शरीरी Q पता चलता है क्वामा दिला सवी काम कर रहा चानल कर रहा है कि नहीं किसे दिखाना चाहिए तो किसको दिखाना चाहिए मतला किसी को बिमारी ना दे चाहो मेरा दूस्मान ही क्यों ना हो बिमारी किसी को ना दे बहुत गंदा बिमारी होता अभी कुन सा ही रोईन है जो बैचारी ठाट फेज में है ठीक है देखो सारे चीज है इस दुनिया में इस धर्ती पर हो तो सब कुछ है लराई जगरा तामस गुसा विवाद हसी खुसी सब कुछ है और जिस दिन ये जनसां इसलिए हम दुस्मन व का भी क्या सोचे है अच्छा सोचे है सढ़ी क diciendo दो सभात करेंगे नेक्स प्रिवाले से चीजिक कि किशे किसे दिखाना चाहिए पराग कोश से एस्टिगमा पराग कोश से कहां तक संचार होता है तिक है संचार हो देखो चुवा को अभी कोई टिंसन है पढ़ने का टिंसन है हम यहां पढ़ा रहे हूँ आपना खेल रहा है दो तिन गया यह उधर बाके जा रहा है तिक नेक्स्ट को सन है पराग कोश से एस्टिगमा तक के संचार पराग कोश से एस्टिगमा तक संचार गेशों में से सानी के वाई मंडल में ज्यादा तर कौन सी गेस है था है ट्रोजन गुलोबल वारिमी से निपटने का पड़ योग नहीं होता खाना पकाने के लिए इंदन की रूप में लकरी का उपयोग करना इससे निपटने के उपाय नहीं है कुलोबल बार इसने नेक्स्ट को समय तुम प्लोरोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्लोख्ल किसके करन ड 개ी करते हैं कास्टिक सोडा को क्या की गूल बनाया जाता है उससे क्या किया जाता है तो फल का चिनका छिकले में असान हो जाता ठीक है आज तक नहीं जान रही थी समझे इसी परिकिरिया को का जाता है लाइप फिलिंग लाइप पिलिंग लाइप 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 प्रिकरिया है क्या इसमें कशुप्र कश्टिक शोडवीस 14 तो इसी स्क जाता है गहिंस को सब्सKYक्त जाता है किसको तिक सोड़ा का घौन तयार किया जाता है और उसा कास्टिक sóड़ा ड्रवारां के गळाता है अगया था थोजार चॉठेक बखरिया मोई अनुसंधान सथा अब के अंधर आप तुम कहे गए कि अनुसंधान कहां तो तो पर आचा इसकी कितनी खुबसूरती है मतलब जो पालता है उससे कितना लगाव रखता है ठीक है हमको भी जण बहुत अच्छा लगता है ठीक है हम लोग किसी का भी यह दी पकर में आ जाता है न तो जो भी समझे चोटा सो बच्चा जो होता है उसको गोदीम ले लो ऐसे ऊस्टाल जो जाएगा यह जो पालता है जिसकी पास रहता है तो उसका जैना उसी के पास जाके तो कुबसूरती होता है तो कहां जाता है के उत्यूंबरो Peopleが को पालता है कि ह्सकी हर बात को समझता तो हर चीज का जैसे मनुष से बेतर तो आज के डेट में जानबर भी समझने लगा है तो कहाज है बकरी केंद्रिया बकरी अनुसंद्राम संस्था कहा है तो यह है तुमारा उत्तर परदेश में कौन सा जगा में सार फरा फरा और मक्दूम में यह उत्तर परदेश में इसका पिर एक शंक्ता है और इसमें भी बहुत सारे नसल होता है बगरी के भी बहुत सारे नसल होता है अभी एक लडरकी मंतलिक्त कमा रहे थि लेकिन उसने कि वहां पर जुड़ के आज आती है भारत और भारत करवाद के खाले और बहुत सारे कम से कम डिर्दर गॉसаф गाए खाल दी ऊसके बाद फितना संदर उसका चला इसके बाद फिया उसके रही था खल और जतने भी जमिन ठीक हमें खुल दिया उसमें बिडियो देख रहे थे सो एक बकरी के दूद के लिए वहां पे बड़ा बड़ा जगर से बड़ा अथी से जहनो उसका उड़र आता है बोला जहना मतला जहना एक गाय से भी बोला सर आज की डेट में हमाई कम से कम 20-25 रुपय मंथली कमाती हो अब सुचो आज की डेट में दोनिया काता है कि हम यह काम करेंगे तो लोग प्हक्तली कमाती एक बोलें सर में टेक्स भडती हूँ और से पूरू दिखा ही अब सोचो इस से हम लोग को क्या हुने चाहिए हम यह क्या कर रह थी मतलब है हम अच्छा काम कर रहे हैं कि तो गाइब रखने के लिए उसको पते नहीं तो हम नोकर नहीं नोकर देने वाले बने तो बिल्कुल, आज की देट में सहरकारी नोकरी नहीं हुआ यह परेवेट वालाइब पांशाल में सरकारी की करता है? नजम झारा आब इसी बाद थोड़ा सा सुनो मेरा दोस्त है उसका 2,000 जो SARAH10 से 13 मों नोक्रि लगा था पुलिस बहुत अभी उनके साला के साधी था त्हम से 15,000 उर्पया मंगा था हम सोच रहे थे वह टूनोक्रि करता था नाप्षना पेसा हुगा सरकारी नोक्रि करता है तो हम उसे पूछे कि आपको तो पैसा के दिकतीन होना चाहिए क्योंकि आपके सरकारी नुक्री करते हैं भाई प्राइवेट वाले को तो कभी बिजनेस है कभी अच्छा चला कभी खराब हो गिया तो कहता कि सर कहने में करने में बहुत का अंतर है बोले जो एक सरकारी नुक्री करने वाले होता है उसका एक सलरी होता है और समय में वो क्या रहता है बंधा हुआ रहता है एक प्राइवेट जोब करने वाला व्यक्ति जो होता है वो क्या होता है फ्रीडम होता है वो एक साथ बहुत सारे कारी कर सकता है एक साहत बहुत सारे ह काम करें, लेकिसार हम लोग नहीं करें खणक शक्ता है। सब्सक्राइब कर रहा है वहां के मेंट दो कहांने का होता है बता कोई व्यक्ति प्रभी जब करके न होती जो ओए सब्सक्राइब दो 1 करी से कवा रहे तो कि यह उसके सब कर चाहरा है तो इसके लिए यह कर, कि आप पाइसा उस कुछ दिन जॉब करो सर्विस दो इक्षा नहीं है मन नहीं कर रहा है मन अच्छा नहीं लग रहा है उसी पैसा का बढ़ी आप बिजनेस कर लो कि नोकर नोग्री देने वाला बनो पाउंच आदमी को नोग्री तो पाउंच आदमी के घर में चुला जला ओ तुम्हारे पैसे से इसलिए अचplatz यंड प्रार संकिल्ब लिए Πारेविट काम करना है पाइसा बहुत है समझे रहे ना प्राविट काम में पैसा बहुत है लेकिन सरकार भी करके दिखाना है अदमी को ठीक है अन्याथा आदमी जो नहीं होता है तुम्हारा लाई फिलिंग क्या होगी कास्टिक सोडा का गौल त्यार करके उसके छिरकाओं किया जाता है फलों को संदक्षीत रखने क के लिए उसमें नमी की मात्रा परतिसाथ अधिक नहीं होने चाहिए बीस बीस से चोवीस परतिसाथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए बीस से चोवीस परतिसाथ से ज्यादा नमी उससे ज्यादा होगा तो फिर जोनों क्या होगा सामगिरी खराब हो जाएगा नेक्स कोसन है तुम्हारा मचलियों को मारने के लिए पर्युक्त उत्तम वी सजहर है मच्वे की खली मच्वे की खली यह मच्वे की खली अच्छा यह जहां पर मानों की जाएं बहुत जगा इलिसका पड़ियों किया जाता है लेकिन बहुत जगा नेक्वरता लोग तो यह मच्वे के लिए काफी क्या होता है से समंदीता है तो मुँच्फली से समंदीत एक राल गलन्किस फशल की गंबिर विमारी आकी ब्युक्र नेस्ट कोछन हैं चिनल आरहर आकां। जी जाएं क्पोक्रणी दान ईक सव्मकुन किसान है उसकी खेत में अमली की मात्रा क्या हो गए बढ़ गए तो उसको सर्क परियों के लिए उसको कैसे खतम करता है सोडियम नाइट्रेट डालके जेल मीटर से ग्याद किया जाता है पेक्टिन की सरेनी जेल मीटर से पेक्टिन की सरेनी की सरेनी ठीक है की स्थातिव की उपलबता जल प्लावित भूमी में से कम हो जाती है तो फासफोरस की क्या हो जाती है फासफोरस की ठीक ना नहीं लग रहा आज खतम होगा चलते दे कि थक गई हो प्लोग अपने थाकेगी बोलना तों को नो पर रहा आपके पीछे पीछे आपके पीछे आपके नो बता है एक बार हां जी सर जी सर वो में धंग से मुझा खुली यह रहा बलने में चलो ठीक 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 किसका पता लगाने के लिए बीज की जीवन सकती को पता लगाने के लिए किसका प्रियों करते हैं ऑब इससका बढ़ता होगा अभी जो किसान होता है तो मार्केट से क्या लेता है वाइट को बीज काते है कि ब्याइट की यह काता है 200 रूपिया तोसर उस बीज को जो से प्लास्टिक में पटिंग किया जाता है तो से पहले उसका प्रिक्षन किया तो यह जीवन सकती कितना दिन तीज़ टीज़ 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 पर इक्छन से उसका जीवन सकती का पता लगाया जाता है ता लगा जाता है नेक्ट को समय तुम्मेरा सब्सक्राइब उन्हेस सब्सक्राइब जाती है इसमें कर रहें कि लेग हमोगलोवी क्या कर रहा है लेग हमोग्लोवीचा है तो लेग हमोगलोवीन पाई जाती है या आज जाती है तो लेग हिमोगलोविन पाई जाती है लेगयूम मुल गरंतियों में यह प्रस्ट इसे पहले नहीं है बरियों से दिमागे बठाओ लेग हिमोगलोविन लेग हिमोगलोविन जो है किस गरंती में पाई जाती है तो लेगयूम मुल गरंती में लेग हिमोगलोविन पाई जाती है लेग्यों मुल गरंथी में पाई जाती है पोदों की बिर्दी समानता किस मिर्दा पी-एच के मद होती है तो देख वही वाद पोदे की बिर्दी के लिए कौन से मिट्टी बड़ा अंग्राई आ रहा है यां दो घंटास मैं बोल दा हूं अंग्राई लोको आ रहे जब भग साथ पॉइंट पांच के बीच होता है तो यदि जिस मिटी का पीएच मान जिस मिटी का पीएच मान छे से लेकर 7.5 के बीच होता है छे से लेकर 7.5 के बीच होता है ऐसे मिट्टी को हम लोग को परियोग करना चाहिए पेर पौदा फूल बेगरा के लिए उर्जा नियामक तत्व कौन से है तो हैड्रोजन इबं आउक्सीजन उर्जा नियामक तत्व कौन से है तो हैड्रोजन और उक्सीजन करके मच्छर में परियुक्त होने वाले पाईरे थील किसे प्राप्त होती है तो बिजानों पोदों से क्या बिजानों पोदा से त्म क्छर के न beings कोसरन से तुमंहार एको मार्क पर्तिक समंदीथ है परिया वरन के लिए सुरक्षित वस्तु देखो जो वतावरन के लिए जो वस्तो सुरक्षित है या नहीं है तो उसके लिए एक उमर ہ पर इको लगाया जाता इको मार्व पर्तीक लगाया जाता किसके लिए पडियावरन के सुरक्षित बस्तुओं के लिए किस वर्ष कार्वन क्रेडिट की संकल्पना किसे कोटु प्रोटोकल कोटु यह बहुत इभी विए तो कोटो प्रोटोकल कारवन करे लिड़ीट कोटो प्रोटोकल कारवन करेडिट कोटो प्रोटोकल नेउस्ट करने है बाइव डीजल का इस्तमाल करने वाला भारत का पाला राज वह थ Cashती से student इस नेइब 드BA करने के लिए जीवित सुख्ष जीवों का पड़ युका लाता है क्या बायो बायो रिमीड बोलो बायो रिमीड यक्षन नेक्स्ट कुछन है तुम्हारा भारत में मिट्टी बचाओ आंदोलन कहां से प्रारम हुआ तो असंगाबाद असंगाबाद में मिट्टी बचाओ यह आंदोलन हुआ था जिस आंदोलन का नाम था मिट्टी बचाओ आंदोलन बारत की से राज इसे मद पर्देस और मथ पर्देस की सिजीला से ए इसनगाबाद से ठीक है किस परियावरन वील मैं मनला परियावरन के लिए उसको एक नाम दिया गया जल प्रूस बताऊ तो हमारे दियार में उसका जन्म हुआ था डॉक्टर राजंद परसाद जो हमारे स्वतंत्र दे भारत के राष्टपती वने तो इसको कहा जाता है जल प्रूस क्यों क्योंकि यह परियावरन से बहुत महबत करते परियावरन के सरक्षा के परियावरन से रखने के लिए कि रिवे परियावरन के हीत में यह बहुत काम करते था जल पूरुस कि सको राजान सिंग परसाद नहीं तो राजन परका जलो सक बाण खाले से श्याने भारत में एनिमल विलफेयर बोर्ड का मुख्याल है कहां पर है है। राजीव घांदी परियावरन पुरुषकार लो राजीव घांदी परियावरन पुरुषकार श्रेश्टतर योगदान किसके लिए है। तो यह सुक्ष प्रोध्यकी के एबंबिकाज सुक्ष प्रोध्यकी और इतना ही रहने देखेगी इतना ही रहने दो सुनो कल जो है कल जो वीडियो आएगा वह आएगा कम से कम 6 या 7 गंटा का ठीक है और 6-7 गंटा के वीडियो आएगा परने वाले बच्चे दिपावली नहीं मनाएंगे लचमी माता को परनाम करेंगे और बोलेंगे है मालचमी आप मुझे अश्रिवाद द जीए की जिस परकार जनब पढ़ लिके आप अच्छे से मेरे पास आप आये लचमी पूझा के मतलब क्या धन दोलत आए यह नहीं मनाएंगे ताभी तुम दोलत आएगा बिना पर अच्छे से पर होगी नहीं काम्याब नहीं बनोगी नोकरी नहीं लोगी कोई अच्छा से Maar लचमी माहका बना परकर के माँ मुझे सकती दो मुझे वर्दान दो मुझे वक्तागत दो कि मरे पढ़ने मम लगे और इतना पर है कि जिल अ सकसे से करें और मेरे पास बेबी आपको रखने के क्या हो आपको रखने क 개ँ आपको रखने कि पलतर हो एसके लिए आप並त करलेंगे एक जदा나 मुझ spoiler कि मर्です पता कंते हो आज में बाओ साथी ने होगा लठी हो तुम लोग तो पटाका बेगर नहीं फोरना नहीं फोरना थे का तो क्या करना फोरना थे ज्यादा ज्यादा खाने का मनो जो घर में मिठाई आएगा वही खालेंगे मामी पापा को परिशान ने करेंगे कि नहीं च्पेसल मिठेल यह सपिशन बुल रही है इसे बच्चेश घरवले को परिशान करता है और रात में हो छह यह शया सात घंटे absorbs का कि पूरा फीर का रात में अब्लिंट्यॉश का घंटा की एग सात घंटा में हूं डशम पूजा मालशमी करना किस तरह जना का जाता है वोज दिन मनें सब्सक्राइब क्या बोले पढ़ने वाले बच्छे के लिए कुछ नहीं टीक है और जो कमाता है उसके लिए कर्म टीक है तहां भी जना रात में आज रात हम भी नहीं सोएंगे पूरा फिजिक्स खतम करेंगे टीक है पूरे फिजिक् लेकिन सुभा आप लोग को ओठ के तीक आप लोग को क्या करना है ओठ के बिट जाना है पढ़ने के लिए और आप लोग का भी संकल्प रहेगा जब तक इसको खतम ने करेंगे नोट्स ने बनाएंगे तब तक हम नहीं उठेंगे तीक है यह मेरा राज संकल्प